जय हिंद सभी साथियों को। साथियों, मैं स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel Sarkari Job Information में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बहुत अच्छी गुड न्यूज़ देने वाला हूं। जिन बच्चों ने CRPF paramedical staff 2020 में फॉर्म अप्लाई किए थे और उन्होंने फॉर्म अप्लाई करने के बाद फिजिकल दिया और फिजिकल के बाद उन्होंने रिटन एग्ज़ाम भी दिया, लेकिन अभी 7 फरवरी को रिटन एग्ज़ाम का रिजल्ट जारी कर दिया गया था दोस्तों। उसके अंदर उन्होंने टेक्निकल और नॉन टेक्निकल करके दो लिस्ट निकाली थी, एक टेक्निकल की लिस्ट, एक नॉन टेक्निकल की। नॉन टेक्निकल की जो लिस्ट थी उसके अंदर जो निकाला था वो सिर्फ उन्होंने जो सीआरपीएफ के जो कांस्टेबल वाली पोस्ट हैं, जो ट्रेड वाली पोस्ट हैं, उनकी लिस्ट निकाली थी। अब बच्चों का इंतज़ार है कि अगर सर कोई दूसरी लिस्ट, ऐसी लिस्ट आने वाली है क्या सीआरपीएफ की जिसके अंदर जो बच्चों रह गए उनको कुछ मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि इस भर्ती का बच्चे कई सालों से इंतज़ार कर रहे हैं, 2020 से लगा के, और आज 2024 में उसका रिजल्ट दिया है। लगातार 4 वर्षों से बच्चे इसका इंतज़ार कर रहे हैं। तो सबका एक ही क्वेश्चन है क्या सर और लिस्ट, सेकंड लिस्ट आएगी या नहीं आएगी कांस्टेबल के लिए। तो दोस्तों इसका मैं जवाब आपको देने वाला हूं जैसा मुझे उत्तर मिला है पूछने पर, ठीक है। तो दोस्तों मैं चलता हूं इसके फर्स्ट लिस्ट में देख लेते हैं कितने बच्चों को उन्होंने पास किया है। इसके अंदर दो हैं, देखो एक तो है सीबीटी रिजल्ट, ये मैं अभी इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ सीआरपीएफ के, आप भी इसको खोज सकते हैं recruitment dot C R P F dot G O V dot in पर, ठीक है। इस पर आप जैसे जाएंगे रिजल्ट सेक्शन के अंदर तो CBT result for paramedical staff recruitment 2020, तो इसमें नोटिस दिया हुआ है। इस नोटिस को मैं आपको खोल के एक बार पढ़ा देता हूं दोस्तों। ये नोटिस है, आप सबको एक बार पढ़ लेना चाहिए। इस नोटिस में क्या कुछ लिखा है, स्पष्ट जो लिखा है उसके आधार पर ही आपको देखना है दोस्तों। दोस्तों इस नोटिस में आपको स्पष्ट लिखा है, आपको दिख भी रहा होगा जो नोटिस में लिखा है। नोटिस में उन्होंने स्पष्ट लिख दिया कि notice for CBT recruitment paramedical का जो रिजल्ट था, CBT result paramedical staff 2020 का, वो हमने जारी कर दिया गया है। उसके अंदर क्या कुछ लिखा है, एक बात आपको बहुत गहराई से समझनी पड़ेगी। इसके अंदर जो कुछ लिखा है उन्होंने रेफ़र किया है एडवर्टाइजमेंट को, जो एडवर्टाइजमेंट ही रेफ़र करना पड़ता है कि इस एडवर्टाइजमेंट की भर्ती प्रक्रिया थी उसका ये अगला स्टेप हमने जारी कर दिया गया है दोस्तों, ठीक है। तो उसके अंदर आपको बता रहा है कि 7 8 9 पोस्ट का जो वैकेंसीज थी पैरामेडिकल स्टाफ सीआरपीएफ की, जो आपके 18 जुलाई से 24 जुलाई में जो भर्ती होनी थी उसका जो वैकेंसी निकली थी वो हमने रेफर करके उसका रिजल्ट जारी किया है। तो वो क्या कह रहा था, written examination of subject recruitment computer based test CBT for non technical post constable, ठीक है, ये कुक, सफाई, सफाई कर्मचारी और मसल जी, इनके जो रिजल्ट हैं, धोबी, वॉशरमैन, वाटर कैरियर, ठीक है, टेबल बॉय, इनका जो रिजल्ट है यानी जो एग्ज़ाम हमने सात मार्च और अट्ठ सॉरी सत्ताईस मार्च और अट्ठाईस मार्च 2023 को, ठीक है, इनके लिए हमने जो कंडक्ट करवाया था। और जिसके अलावा हमने टेक्निकल पोस्ट इंस्पेक्टर है और सब इंस्पेक्टर एसआई नर्स है, एसआई रेडियोग्राफर है, ईएसआई फार्मासिस्ट है, ईएसआई आपका ईएसआई है, ईएसआई डेंटल है, ईएसआई लैब है, इनके सबके जो दे रखे हैं आप उसको और पढ़ लेना, ठीक है। जिनका एग्ज़ाम हमने बाईस मई 2023 को लिया था और हमने कब लिया था, 25 अगस्त 2023 को लिया था, उनका हमने रिजल्ट जारी कर दिया गया है, ठीक है। उसका नेक्स्ट स्टेप भी आपका शुरू होने वाला है, ठीक है। अब इसमें एक बात उन्होंने कहीं भी ये मेंशन नहीं की गई है कि आपकी एक लिस्ट और हम जारी करने वाले हैं या नहीं करने वाले हैं, ऐसी कोई भी बात आपको इसमें देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है दोस्तों। और उनके ई एडमिट कार्ड भी हम बहुत जल्द जारी कर देंगे सीआरपीएफ इसकी वेबसाइट पर, ठीक है। एग्जामिनेशन वेन्यू और डेट टाइम वगैरह सब कुछ उसमें मेंशन होगा, ये बात ये कह रहे हैं। लेकिन अभी तक उन्होंने कोई भी ई एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के यही कमेंट्स पहुँच रहे हैं सीआरपीएफ के लिए कि सर इसका जो रिजल्ट है वो एक ही लिस्ट क्यों जारी की है, एक एक्स्ट्रा लिस्ट की जो बात चल रही है कि और अतिरिक्त लिस्ट जो जारी करनी है उसको लेके जो बातें चल रही है उस पर बहुत ज़्यादा मंथन किया जा रहा है सीआरपीएफ की तरफ से। इसका आपको पता है कि आज बारह तारीख हो गई, आज इसके ई एडमिट कार्ड जारी हो जाने चाहिए, क्योंकि बिल्कुल ग्यारह दिन ही बचे हैं, आपके नौ दिन बचे हैं आज से, तेरह तारीख हो गई आज, तो नौ दिन बचे हैं सिर्फ, और नौ दिन के अंदर उनको अभी तक ई एडमिट कार्ड नहीं दिए गए हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों, ठीक है। इसका मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको जो कांस्टेबल के अंदर कितने बच्चों को पास किया गया है वो आपको थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। पोस्ट के हिसाब से कितने बच्चों को पास किया गया है, तो ये आपका रिजल्ट है, ठीक है। तो इसके अंदर हम देखेंगे तो टोटल बच्चे जो पास किए गए हैं वो टोटल बच्चे इधर पास किए गए हैं वो आपके ग्यारह हज़ार बच्चों को पास किया गया है दोस्तों, ठीक है। ग्यारह हज़ार नौ सौ इक्यासी बच्चों को पास किया गया है, यानी ये जो आपको देख भी रहे होंगे, यानी ये जो पास किया गया उन्होंने ग्यारह हज़ार नौ सौ इक्यासी बच्चों को पास किया गया है अभी। लेकिन अभी स्टेप कई स्टेप इसमें बाकी हैं दोस्तों, इसलिए ये बच्चों की संख्या देखी जाए तो सिर्फ सीबीटी के हिसाब से संख्या बहुत कम है, क्योंकि अभी इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है, जिसके अंदर भी कम से कम नहीं ग्यारह हज़ार में से ज़्यादा नहीं तो तीन हज़ार बच्चों को सीबीटी में आउट कर दिया जाएगा, तीन हज़ार बच्चों को। उसके बाद ट्रेड टेस्ट सबसे इम्पोर्टेंट है, जिसके अंदर आधे से ज़्यादा बच्चों को आउट वो करेंगे, ठीक है। ट्रेड टेस्ट सब सबसे इम्पोर्टेंट बात है।
अब इस बात की क्या गारंटी है कि जो ग्यारह हज़ार नौ सौ इक्यासी बच्चे जो पास किए हैं उन सबको ट्रेड टेस्ट का नॉलेज हो, ठीक है। तो ये बात भी ध्यान में रख रहा है सीआरपीएफ, इसलिए एक वेटिंग लिस्ट टाइप की एक लिस्ट निकाली जाने की संभावना बढ़ जाती है दोस्तों, ठीक है। लेकिन भविष्य में अब इस पर श्योर नहीं कह सकते कि सीआरपीएफ आपको एक वेटिंग लिस्ट जारी करेगा, लेकिन जहाँ तक चांसेस बन रहे हैं सीआरपीएफ की तरफ से, क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो इसका इंतज़ार चार सालों से करते आ रहे हैं, तो उनको एक ये देने के लिए कि पेशेंस, धैर्य का परिणाम देने के लिए हो सकता है एक आपकी वेटिंग लिस्ट ना टाइप की एक लिस्ट जारी कर दे। वो लिस्ट बहुत बड़ी नहीं होगी दोस्तों, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार या दो हज़ार बच्चों को ही सम्मिलित किया जाएगा, इतना कंफर्म है। आप ये मत सोचना कि कहीं इतने ही ग्यारह हज़ार बच्चों को और ऐड कर लें, इतना नहीं है, लेकिन हज़ार से दो हज़ार, लास्ट दो हज़ार से ज़्यादा बच्चों को इसमें सम्मिलित नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो आप समझ गए ये ग्यारह हज़ार नौ सौ इक्यासी बच्चों को पास किया गया था, जबकि इसकी संभावना ज़्यादा होनी चाहिए थी, लगभग पंद्रह हज़ार बच्चों को तो कम से कम मौका मिलना चाहिए ट्रेड टेस्ट तक पहुंचने का, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी बात इसमें आपको देखने को मिल गई दोस्तों। अब थोड़ा सा हम और इसकी एक्स्ट्रा बात कर लेते हैं, ठीक है, कि इसके अलावा जब आपका अगर उसमें नाम आ जाता है, ठीक है, एक सेकंड में इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। जब आपका इसमें नाम आ जाता है तो आप, आपको करना क्या है, एक लिस्ट अगर निकलेगी तो उसका पता कैसे चलेगा, ठीक है। तो एक लिस्ट जो निकलेगी दोस्तों, ठीक है, एडमिट कार्ड तो उनको साथ ही जारी करने पड़ेंगे, ठीक है। अगर एक लिस्ट और निकाल रहे हैं, अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी कट ऑफ की, तो इसमें कहीं भी पूरे उसमें नहीं मेंशन किया गया है कि आपकी कट ऑफ कितनी रही है, क्या कुछ रहा है। कट ऑफ से संबंधित कोई बात सीआरपीएफ ने की नहीं है इसमें, तो बच्चे कैसे अपना जान लें कि सब मेरे इतने नंबर बन रहे थे और मैं पास नहीं हुआ, हुआ नहीं हुआ, इसका कहना बिल्कुल अलग है। जब तक CRPF ऑफिशियली कट ऑफ नहीं बताए कि मेरी इतनी कट ऑफ हमने निकाली है, इतनी कट ऑफ पर बच्चों को हमने लिया है, तब तक आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि इसकी कट ऑफ हाई रही या कम रही। तो ये भी सीआरपीएफ पे बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि आपने जब रिजल्ट दिया है तो आपको ऑफिशियली कट ऑफ भी देना ज़रूरी है, बच्चों के नंबर भी दिखाना ज़रूरी है, इसको स्कोर का जो कार्ड है वो बच्चों को दिखाना ज़रूरी होता है दोस्तों, ठीक है। अभी जब तक ये इसका नहीं देगा, इसका वेटिंग लिस्ट दूसरी लिस्ट जारी नहीं करेगा, तब तक इसके बारे में कुछ कहना पॉसिबल नहीं है। देखो सात फरवरी के बाद इस पर कहीं भी कोई नोटिस नहीं दिया है आपके एडमिट कार्ड को लेके दोस्तों, ठीक है। तो जैसे ये देगा मैं आपको सबसे पहले उस पर वीडियो लाऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो बहुत सारी इसकी मैंने देखी है जिसके अंदर ये दूसरी लिस्ट हमेशा जारी करता है, लेकिन इसके अंदर अभी लिस्ट जारी नहीं की थी। इसके पुराने रिजल्ट आप खोल के देखेंगे तो उसके अंदर भी आपको दो दो लिस्ट देखने को मिल जाएंगे दोस्तों, ठीक है। लेकिन अभी इन्होंने नहीं दिया है ऐसा कुछ भी, ठीक है। तो अभी ये थी दोस्तों इसकी इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट वीडियो। अब इससे संबंधित जो भी अभी वीडियो आएगी, ठीक है, जो भी इससे रिजल्ट से संबंधित कोई भी नोटिस आएगा मैं सेम टाइम अगली वीडियो में आपको कवर कर लूँगा दोस्तों। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।